दोस्तों, मैं अल्पना सरोज, स्वागत है आप सभी का swadisht bhojan में। दोस्तों, आज मैं आपको केला पिया मछली बनाने का तरीका बताऊंगी। तो यहाँ पे मैंने लिया डेढ़ के जी केला पिया मछली, जो कि मैंने धोकर के अच्छे साफ़ कर लिया है। दोस्तों, उसको साफ़ करने और काटने का तरीका मैंने नेक्स्ट वीडियो में बताया है। अगर अभी तक आपने वो वीडियो नहीं देखे हैं तो ऊपर दिए बटन पर क्लिक करके दोस्तों वीडियो देख सकते हैं कि आप इस मछली को किस तरह से साफ़ करें। और एक ख़ास बात है दोस्तों, इस ये जो मछली है मतलब ये बहुत ही सेहतमंद है, सेहत के लिए बहुत ही अच्छी मछली है और क्या कहते हैं, इसका स्वाद बहुत ही अच्छा आता है। तो अगर आप खाएंगे तो आपको पता चलेगा इस मछली का कीमत, इसका टेस्ट। तो दोस्तों, इसको हम बनाना शुरू करते हैं। इसको बनाने के लिए तो सबसे पहले इसे हम फ्राई करेंगे। तो इसमें सबसे पहले दोस्तों हम डालेंगे आधा चम्मच से कम हल्दी का पाउडर। और एक बात दोस्तों, इस मछली को आज मैं आपको अलग तरीके से फ्राई करने का तरीका बताऊंगी, जो कि आपको बहुत ही अच्छा लगेगा खाने में और साथ ही कड़क भी रहेगी। इसमें डालेंगे नमक आधा चम्मच। अब इसमें ऐड कर देंगे मैदा। दोस्तों, आप सोच रहे होंगे मैदे से कहीं टेस्ट ख़राब तो नहीं हो जाएगा, तो बिल्कुल आप घबराइए नहीं, टेस्ट बिल्कुल ख़राब नहीं होगा। उसके बाद आपको टेस्ट ज़्यादा ही आएगा। इसमें डालेंगे एक चम्मच कॉर्नफ्लावर। तो चूल्हा इधर मैंने जला दिया, उस पर रखा है कढ़ाई। कढ़ाई में डालेंगे सरसों का तेल। तेल थोड़ा ज़्यादा ऐड कर देंगे। तेल इधर गर्म हो रहा है दोस्तों, तब तक हमने जो मछली में मसाले ऐड किए हैं, मतलब जो सामग्री ऐड किए हैं, उसको अच्छे से मछली में हम लगा देंगे। तो हाथों से अच्छे से हम मिलाएंगे। दोस्तों, अभी तक चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किए तो नीचे दिए लाल रंग के बटन को सब्सक्राइब कर दीजिए और बगल में बेल की घंटी है उसे बजाना आप ना भूलिएगा। तो ये रहा दोस्तों, मैंने क्या कहते हैं कि मछली में अच्छे से जो सामग्री थी मैंने लगा दिया है। अब इसे हम फ्राई करने के लिए चलते हैं। तो चलते हैं कढ़ाई की तरफ। तो तेल इधर अच्छे से गर्म हो गया है, इसमें मछली ऐड कर देंगे। तो आराम आराम से एक एक मछली को हम ऐड करेंगे इसमें। तो तेल में जितनी मछली आएंगी उतनी हम डाल देंगे। दोस्तों, जैसे कि अगर आपको करी में कड़क मछली नहीं पसंद है खाना, तो आप इसे हल्का सा फ्राई करके पलट सकते हैं। अगर आपको कड़क मछली खाना बहुत ही ज़्यादा पसंद है करी में, तो आप इसे कड़क होने तक एक तरफ लाल करें, फिर इसे पलटें। जैसे कि हाँ, मैंने अच्छे से इसे कड़क फ्राई कर लिया एक तरफ, फिर इसे पलटा है। दोस्तों, करी में अगर कड़क मछली रहती है तो स्वाद बहुत ही अच्छा आता है, होटल जैसा फील आता है, मतलब जैसे होटल में मिलता है खाना ना, मछली फिश करी, वैसे इसका टेस्ट आता है। उसके बाद दोस्तों ग्रेवी के लिए यहाँ पर मैंने लिया लहसुन, उसके बाद यहाँ पर मैंने लिया अदरक और प्याज। इन सब का बारीक पेस्ट बना लेंगे। खड़े गरम मसाले चाहिए तो हमें चाहिए जीरा एक चम्मच, काली मिर्च, जावित्री, एक बड़ी इलायची, लौंग, दालचीनी का टुकड़ा, एक हरी इलायची। तो इन सबको पीस लेंगे। उसके बाद यहाँ देखिए मछली अच्छे से दोनों तरफ फ्राई हो गई है। इसे हम निकाल लेंगे कढ़ाई से बाहर। तो इसे मैंने बहुत ही अच्छे से फ्राई किया है। उसके बाद जो बची मछली है उसे भी हम फ्राई कर लेंगे। दोस्तों, अगर आपको फ्राई करके नहीं बनाना है, आप वैसे भी बनाना चाहते हैं तो वैसे भी बहुत ही टेस्टी बनती है, आप वैसे भी बना सकते हैं। मछली एक तरफ इधर फ्राई हो रही है, तब तक मसाला तैयार कर लेते हैं। तो सबसे पहले दोस्तों क्या करेंगे, मिक्सी जार में डालेंगे काली वाली सरसों एक चम्मच। अब इसमें दोस्तों जो हमने पेस्ट बनाने के लिए लिया था वो सब ऐड कर देते हैं।
तो काली सरसों ज़रूर ऐड करें दोस्तों, उससे स्वाद बहुत ही अच्छा आता है मछली का। अब इसमें पानी थोड़ा डाल के इसका बारीक पेस्ट बना लेंगे हम। उसके बाद दोस्तों मछली अच्छे से फ्राई हो गई है, निकाल लेंगे इसे हम। उसके बाद दोस्तों बचे हुए तेल में दो प्याज और तेज़पत्ता ऐड कर देंगे। इसे अच्छे से लाल होने तक फ्राई करेंगे। दोस्तों जो हम तड़का देते हैं उसे अच्छे से लाल करना बहुत ज़रूरी होता है, क्योंकि उससे टेस्ट और कलर बहुत ही अच्छा आता है। यहाँ तड़का अच्छे से लाल हो गया, हमने जो पेस्ट बनाया था वो ऐड कर देंगे। इसे हम अच्छे से भूनेंगे पेस्ट को, क्योंकि प्याज, अदरक और लहसुन अच्छे से तेल में पक जाता है तो बहुत ही अच्छा लगता है। उसके बाद दोस्तों सूखे मसाले हम देख लेते हैं। तो सूखे मसाले में हमें सबसे पहले चाहिए एक चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च, एक चम्मच नमक, आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर, एक चम्मच गरम मसाला, आधा चम्मच हल्दी का पाउडर, दो चम्मच धनिया का पाउडर। इन सब चीज़ को ऐड कर देते हैं। इसे हम अच्छे से भूनेंगे। अगर मसाला लगने लगा है तो इसमें थोड़ा सा पानी ऐड कर देंगे, फिर इसे भूनेंगे। दोस्तों मसालों को बहुत ही अच्छे से भूनना बहुत ज़रूरी होता है। जब तक कि मसालों से तेल बाहर ना आ जाए तब तक हमें मसालों को पकाना चाहिए। तो यहाँ देखिए आप देख सकते हैं मसालों से तेल बाहर आने लगा है, बगल बगल से आप देख सकते हैं। अब इसमें दोस्तों पानी ऐड करेंगे, जितनी की हमें पानी की ज़रूरत है उतना पानी इसमें ऐड करेंगे। आप पानी को भी कम ज़्यादा कर सकते हैं। अब इसे ढक देंगे दो मिनट के लिए। चूल्हे की आंच तेज़ करके इसे पकाएंगे हम। तो दो मिनट हो गए, इसे खोलेंगे। तो आप देख सकते हैं ग्रेवी बहुत ही अच्छे से उबल रही है। हमने जो गरम मसाला पीसा था ऊपर से ये डाल देंगे, मिला देते हैं। मिलाने के बाद दोस्तों हमने जो मछली फ्राई करके रखा था वो ऐड कर देंगे इसमें। अच्छे से ग्रेवी में डुबा देंगे। उसके बाद दोस्तों इसे ढक करके पाँच छः मिनट के लिए हम पकाएंगे। मछली को पकते पकते छः मिनट हो गया है। मछली को अब हम खोलेंगे तो चेक कर लेते हैं मछली किस तरह से पकी है कि नहीं, मतलब अच्छे से पकी है कि नहीं। तो दोस्तों अगर आपको यहाँ लगता है मछली अभी तक पकी नहीं है तो आप इसे और पका सकते हैं और बना भी सकते हैं, पर यहाँ पे परफेक्ट बन के तैयार हो गई है। इसका करी भी अच्छे से ठीक है। अब इसे उतार लेंगे हम। उसके बाद ऊपर से डालेंगे हरा धनिया। हरा धनिया अगर आपको पसंद है तभी ऐड करें, नहीं तो स्किप करें आप इसे। तो अब इसे हम डालने के बाद अच्छे से मिला देते हैं। मछली में दोस्तों ऊपर से हरा धनिया डालें तो स्वाद बहुत ही अच्छा आता है। इसे ढक देंगे, ठंडा होने के बाद सर्व करेंगे हम।
तो ये देखिए दोस्तों, ठंडा होने के बाद मछली में कितने अच्छे से कलर आया है, आप देख ही सकते हैं। दोस्तों जितना अच्छा इसका कलर दिख रहा है उतना ही ज़्यादा इसका स्वाद भी है खाने में। तो दोस्तों ये मछली पूरी तरह से बनके कंप्लीट है। तो दोस्तों आप भी इस रेसिपी को बनाइए, खाइए और दोस्तों मुझे कमेंट में बताइए कि आप सभी को ये रेसिपी कैसी लगी।